Hello guys, welcome to news update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस, शहनाज ने घर घर करने वाले, मूव ऑन मूव ऑन करने वाले लोगों को सच में करारा जवाब दिया है, कसकर तमाचा मारा है। जी हाँ, लोग ना ऐसे हो गए हैं, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, मतलब कोई जवाब नहीं बन रहा है उन लोगों के पास। देखिए, जो sidnaaz को दिल से चाहते हैं और उन्हें मन से जानते हैं, उनको तो कोई प्रूफ की या किसी वैलिडेशन की या शहनाज की तरफ से कोई कमेंट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। उनके दिल को पता है कि भाई शहनाज जहाँ हमेशा से रहती आई हैं वहीं रह रही हैं, या फिर sidnaaz जो है वो शहनाज कभी उसे नहीं छोड़ सकती। लेकिन ऐसा हुआ जैसे ही वो घर का वीडियो आया कि जहाँ शहनाज ने देसी वाइब्स के लिए फैंस को बोला था कि भाई आप लोग देखें शो जाकर, ये कहने लगे नया घर है, नया घर है, शहनाज ने मूव ऑन कर लिया है, नया घर लिया है, अलग रहने लगी हैं, और पता नहीं और भी बहुत सारी चीज़ें बोलने लगे, इस बिल्डिंग में ले लिया है, उस घर के पास लिया है, ये वो, काफ़ी सारे लोगों ने। और इतना ही नहीं, काफ़ी सारे sidnaaz sidnaaz करने वाले लोग भी इसी तरह से बातें करने लगे। गाइस, पूरा वीडियो देखना, क्योंकि मैं वो जो वीडियो आया था ना उसके बारे में भी कुछ बताने वाली हूँ। जी हाँ, उसकी भी मतलब पता चल गई है, मैं बताऊंगी आपको इस वीडियो में। तो सबसे पहले तो ये जो शहनाज का कल पिक आया, देखिए फैंस के लिए साफ है, शहनाज जो हैं वो sidnaaz को कभी नहीं भूलने वाली हैं और वो हमेशा उनके साथ रहने वाला है। लेकिन हेटर्स के लिए करारा तमाचा ज़रूर है। ओके, अब बात मैं बताती हूँ उस वीडियो को लेकर। अब आप इसमें एक चीज़ ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पे ये स्टोरी शहनाज ने काफ़ी दिन पहले पोस्ट की थी। अब यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट टाइप रखा हुआ है, जैसे सॉन्ग रिकॉर्ड करने के लिए। आपको याद होगा बहुत पहले शहनाज के एक फ़ैन ग्रुप ने शहनाज को एक काफ़ी कीमती इस तरह का इंस्ट्रूमेंट भेजा था कि जब शहनाज अपना गाना गाएंगी, अपना स्टूडियो खोलें तो इसका यूज़ करें, अपने गाने गाएं, रिकॉर्ड करें, एक तरह से सॉन्ग रिकॉर्ड कह सकते हैं आप। लेकिन वो सिंपल सानी काफ़ी अच्छी कंपनी का, शायद सोनी का, काफ़ी महंगा था। कल उन लोगों ने पोस्ट भी कर रखा था, जब उन्होंने गिफ्ट भेजा था शहनाज ने वो स्टोरी में भी डाला था और उन्होंने दिखाया भी, जो इस स्टोरी में है ना वो सेम है जो उन लोगों ने भेजा था। तो आप समझ गए। तो गाइज़, घर में तो शहनाज जो है वो रिकॉर्डिंग स्टूडियो खोल के बैठेंगी नहीं, तो बात इतनी है जितना समझ में आ पा रहा है कि ऐसा बिल्कुल हुआ है शायद कि शहनाज ने अपना स्टूडियो खोला है, है ना।
क्योंकि कहीं बाहर के स्टूडियो में भी वो अपने गिफ्ट वाले इंस्ट्रूमेंट को नहीं लेके जाएँगी, अपने ही यहाँ पे यूज़ कर सकती हैं और घर में भी कोई स्टूडियो नहीं खोल सकता। आप जानते हैं मुंबई में इतने बड़े बड़े घर नहीं होते। मैं ये नहीं कह रही कि उन्हें घर नहीं लेना चाहिए, वो बहुत सारे घर लें, आजकल लोग इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन फिर भी जो लोग बेफालतू में बकवास करते हैं, एक तो शहनाज ने खुद ही जवाब दे दिया, वो जो कल पिक आई, क्योंकि उन लोगों को भी सबको पता रहता है कि क्या हो रहा है, किस चीज़ का लोग एडवांटेज लेना चाह रहे हैं, बेफालतू में इश्यूज़ क्रिएट कर रहे हैं। और उसके बाद जब मैंने वो वाली स्टोरी देखी फैंस की जो उन्होंने पोस्ट कर रखी थी, वो गिफ्ट वाली और ये वाली वीडियो को सब रिलेट कर रहे थे। एक्चुअली ये बात कई दिन से ही चल रही थी, जब से ये स्टोरी आई थी सबको यही लग रहा था कि वो स्टूडियो था जहाँ से शहनाज ने वो वीडियो पोस्ट किया था या वो वीडियो बनाया था फैंस के लिए। तो मैंने आप लोगों को थोड़ा सा क्लियर करने की कोशिश की। बाकी क्लियर करने वाली बात नहीं है, फैंस के लिए जो मेरे को इतने दिन से सपोर्ट करते हैं, शहनाज को सपोर्ट करते हैं, sidnaaz से प्यार करते हैं। देखिए, पता नहीं इतने बड़े फैंडम को तोड़ने के लिए क्या क्या चीज़ें चलाई जा सकती हैं। आप तो जानते हैं, जो लोग शुरू से जुड़े हुए हैं, बहुत सारी चीज़ें बेवजह क्रिएट की गई। तो काफ़ी लोगों को अब भी ये जेलसी है कि अब भी sidnaaz फैंडम इतना स्ट्रॉन्ग कैसे और शहनाज को इतना सपोर्ट करते हैं। तो ये वजह है फैंडम को तोड़ने के लिए बेफालतू के इशू क्रिएट किए जाते हैं। लेकिन उन्हें नहीं पता है वो शहनाज की खुशी में खुश हैं पूरा फैंडम। ओके, वो जहाँ खुश रहेगी पूरा फैंडम उनके साथ चलेगा। Okay guys, thank you.